आप सबी लोगों को मेरे यूटूब चैनल स्वाट बिजली वाला मसभागता है दोस्तो आज मैं बताऊंगा कि हमारी जो कैमरे लगते हैं उनमें जो केबिल पड़ती है जातर हमारे आजकल जो केमरे लग रहे हैं वो कैट 6 केबिल मांगते हैं उसमें हमारी दो क्वालिटी क केबिल आती है एक हमारी नॉर्मल केट 6 होती है और एक कैट 6 होती है हमारी cat 6A ठीक है तो इसमें क्या अंतर होता है और क्यूं डाली जाती है उसके चीज़ में डिटेटर में बताऊंगा आपको तो यह अमित जी हैं और यह जो इनके हाथ में जो दो केबिल आपको भाइट cat6 है यह वाली जो ग्रे कलर की आप देखरो इसमें और उसमें यह अंतर होता है जो हमारा long length जो बड़ी दूरी के camera होते हैं जहां उनका DVR जो है वो बड़ी दूर लगता है तो उसके लिए हम cat6 use करते है cat6 a और जो हमारे normal length जिसकी होती है जैसे 50 मीटर है या 70 मीटर है उसे 70 मीटर से कम में रहेगा तो हम क्या गरेंगे हम अपनी normal cat6 डाल सकते है जो long length है उसकी यह से कि 100 मीटर के something है 100 मीटर के extra है तो हम उसके लिए cat6 a डालेंगे और cat6 a से क्या होता है आपको कम length में भी cat6 a डालोगे तो आपको best quality मिलेगी best clarity मिलेगी ठीक है तो यह चीज आपको client को बताएं सब client को नहीं पता होता है दोस्तों यह देख रहे हो जो हमारी cat6 a के विल है यह कम scope के network net cat6 a सी सी डवल फोर्ड जैडवन cat6 a ठीक है तो यह इसका नाम है कम स्कॉप कंपनी की हमारी यह केविल है और इसको इसकी जो क्वाल्टी इसको लगाने के बाद जो क्वाल्टी केमरे की निकलती है बहुत ही best quality निकलती है और इसलिए हम ने जातर अपनी पूरी साइड के अ लिए है वाई-फाई के लिए है डाटा के लिए है यह उजग की है सिर्फ हमने cat6 आप डाली जहां पर हमारा टैली फॉन पॉइंट है और पर को पष्ट है और वीडियो आप लोगों को पसंद आई तो वीडियो गो सब्सक्राइब करें चैनल पर नए है तो थांक्यू जैहिन बन्ने मात्रम